Pakistan के प्रधानमंत्री Imran khan बड़ी मुश्किल में फंसने वाले हैं। अमेरिका ने Pakistan के 29 आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। ये आतंकवादी ISIS के लिए लड़ रहे थे। ऐसे में अब अमेरिका इन पकड़े गए आतंकवादियों की जांच कराएगा। ये आतंकी सीरिया में पकड़े गए हैं और इनमें 9 महिलाएं भी शामिल हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
Pakistan आतंकवादियों का पनाहगार है, ये बात पूरी दुनिया जानती है। FATF की लटकी तलवार के बाद Pakistan ने आतंकवादियों पर कार्रवाई का दिखावा किया और ये जताया कि वो सुधरने की कोशिश कर रहा है। Pakistan में FATF की ग्रे लिस्ट से बचने के लिए दो बेहद अहम विधेयकों को भी संसद से पारित कराया गया है। खान चीन की मदद से Pakistan को FATF की ग्रे लिस्ट से निकालने के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अब पाकिस्तानी प्रधानमंत्री Imran khan की परेशानियां बढ़ने वाली हैं, क्योंकि अमेरिकी सरकार सीरिया में सक्रिय पाकिस्तानी आतंकवादियों की भूमिका की जांच करने जा रही है। अमेरिका के इस ताज़ा ऐलान से पाकिस्तानी प्रधानमंत्री Imran khan के होश पूरी तरह से उड़े हुए हैं। जानकारी के मुताबिक अमेरिका समर्थित और कुर्द सीरियाई डेमोक्रेटिक फोर्स ने 29 पाकिस्तानी आतंकवादियों के नामों की लिस्ट शेयर की है। ये लोग उनके कब्जे में हैं और इस्लामिक स्टेट की ओर से जंग लड़ रहे थे। ISIS ने इराक और सीरिया में पिछले कुछ सालों में जमकर कत्लेआम किया है। इनमें से 4 पाकिस्तानी ऐसे हैं जिन्होंने तुर्की और सूडान की नागरिकता हासिल कर ली है। हैरान करने वाली बात तो ये है कि जिन 29 पाकिस्तानी आतंकवादियों को अरेस्ट किया गया है, उनमें से 9 महिलाएं भी हैं। ऐसे में अब अमेरिकी सुरक्षा बल पाकिस्तानी नागरिकों से पूछताछ कर रहे हैं। वे ये भी जानने का प्रयास कर रहे हैं कि इन आतंकवादियों को सीरिया किसने भेजा। इतना ही नहीं, पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियां अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट ऑफ खोरासान प्रांत के साथ मिली हुई हैं। ऐसे में पूछताछ में उनके बारे में भी पता चलने की आशंका जताई जा रही है। ISKP के आतंकवादियों ने काबुल में गुरुद्वारे पर हमला किया था। इसके अलावा उन पर कई निर्दोष लोगों पर हमला करने का आरोप है। ISKP का चीफ असलम फारूकी एक पाकिस्तानी नागरिक है और उसका ISIS से सीधा संबंध है। हालांकि अब वो पुलिस की गिरफ्त में है। इससे पहले फारूकी लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ था। Jaish-e-Mohammed और लश्कर जैसे आतंकी गुट जहां भारत को निशाना बनाते हैं, वहीं ISI के इशारे पर तालिबान, हक्कानी नेटवर्क और ISKP Afghanistan में कत्लेआम करते हैं। ऐसे में भारत का ये दावा पहले ही सही साबित हो गया है कि Pakistan आतंकवाद का केंद्र है और FATF के बाद अब Pakistan पर अमेरिका की भी तलवार लटकने वाली है। अमेरिका की जांच के बाद Pakistan के प्रधानमंत्री Imran khan की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ने वाली हैं।
Pakistan आतंकवाद का केंद्र है, ये बात साबित हो चुकी है। पाक में पनप रहे सभी आतंकवादी Imran khan की शरण में हैं और Pakistan की सेना ही इन आतंकवादियों की फंडिंग करती है। और अब सीरिया में सक्रिय पाक आतंकवादियों को भी अरेस्ट कर लिया गया है, जिसके बाद अमेरिका इस मामले की जांच करने जा रहा है। ऐसे में अब Imran khan पूरी तरह से फंस जाएंगे। इसी तरह की खबरें मैं आपके लिए लाती रहूंगी, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।